अगर आपने भी बोर्ड एग्जाम के omr sheet में कोई गलती की है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाला है, क्योंकि बोर्ड एग्जाम के omr sheet में चार गलतियों की वजह से या तो रिजल्ट पेंडिंग में जा रहा है या फिर मार्क्स काटे जा रहे हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, कई राज्यों की बोर्ड परीक्षाएं चल रही हैं, तो कई राज्यों की बोर्ड परीक्षाएं समाप्त भी हो चुकी हैं और जहां-जहां ये बोर्ड एग्जाम समाप्त हो चुका है वहां-वहां कॉपी और OMR sheet को चेक करने का काम भी चल रहा है। OMR sheet को चेक करने के क्रम में कई परीक्षार्थियों द्वारा की गई कई गलतियां सामने आ रही हैं। जैसे किसी छात्र ने सेट कोड या प्रश्न पत्र मार्का या सीरीज नहीं भरा, तो किसी छात्र ने अपने OMR sheet में व्हाइटनर का यूज किया है, किसी ने ओएमआर पर काटकूट किया है, तो किसी ने साइन करना छोड़ दिया। कुछ छात्र ऐसे भी हैं जिन्होंने अपने OMR sheet में गोलक यानी सर्किल को भरने के क्रम में या तो उसे पूरा नहीं भरा या फिर इतना ज्यादा भर दिया कि उनका भरा हुआ कलर किया हुआ सर्किल के बाहर निकल गया। तो ऐसे छात्र काफी ज्यादा टेंशन में है कि उनके OMR sheet का क्या होगा, क्या उनका OMR sheet check होगा, क्या उनको OMR sheet का नंबर मिलेगा या फिर उनका OMR sheet रिजेक्ट हो जाएगा, क्या उनका रिजल्ट पेंडिंग हो जाएगा। तो इस वीडियो में OMR sheet में गलतियों को लेकर जो भी आपकी दुविधा है, कंफ्यूजन है, डाउट है, वह सभी बिल्कुल क्लियर होने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के बाद OMR sheet checking को लेकर के आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। और यही नहीं, OMR sheet में की गई गलतियों का OMR sheet के चेकिंग पर क्या असर पड़ता है यह भी आप बिल्कुल क्लियर जान जाएंगे। तो अब मैं आपको बारी-बारी बताने जा रहा हूं कि वो चार गलतियां कौन सी हैं जिनकी वजह से OMR sheet check होने के दौरान या तो OMR sheet रिजेक्ट हो रहा है या फिर OMR sheet में नंबर काटे जा रहे हैं। तो OMR sheet में की जाने वाली पहली गलती है व्हाइटनर यूज करना। एक बात आप क्लियर याद रखिए कि लगभग हर बोर्ड में OMR sheet को भरने को लेकर के जो इंस्ट्रक्शन यानी निर्देश दिए जाते हैं उनमें स्पष्ट क्लियर लिखा होता है कि OMR sheet पर किसी भी हाल में व्हाइटनर का यूज नहीं करना है। व्हाइटनर का यूज करने पर OMR sheet को या तो रिजेक्ट कर दिया जाएगा या फिर OMR sheet को चेक ही नहीं किया जाएगा। लेकिन एक बात याद रखें कि बोर्ड परीक्षा में ऐसे छात्रों की संख्या बहुत ज्यादा होती है जो अपने OMR sheet में कोई ना कोई गलती जरूर करते हैं, और यही नहीं, गलती हो जाने पर OMR sheet में व्हाइटनर का यूज भी जरूर करते हैं। तो अगर इतनी बड़ी संख्या में छात्रों को अपने OMR sheet में व्हाइटनर लगाने पर फेल कर दिया जाए तो बहुत बड़ी संख्या में छात्र फेल हो जाएंगे। इसलिए व्हाइटनर लगाने पर OMR sheet को रिजेक्ट नहीं किया जाता, लेकिन इतना जरूर किया जाता है कि अगर आपने किसी क्वेश्चन के आंसर को चेंज करने के लिए व्हाइटनर लगाया है तो उस क्वेश्चन का आंसर इनवैलिड माना जाएगा और छात्र को उस क्वेश्चन का नंबर नहीं दिया जाता है। किसी क्वेश्चन का आंसर बदलने के अलावा और किसी जगह पर अगर आपने व्हाइटनर लगाया है, जैसे कि साइन में, प्रश्न पत्र मार्का, सीरीज या सेट कोड में, तो ऐसी गलतियों की वजह से OMR sheet कभी भी पूरा का पूरा रिजेक्ट नहीं होता है। दूसरी गलती जो छात्रों ने अपने OMR sheet में की है वह यह है कि बहुत सारे छात्र अपने OMR sheet में ओवरराइट करते हैं या काट कूट करते हैं तो मैं आपको बता दूं कि ओवर राइटिंग या काट कूट अगर आपने अपने आंसर के गोलक यानी सर्किल में किया है, मतलब आंसर देने में काट कूट किया है, ओवर राइटिंग किया है, तो इसका असर इतना ही पड़ेगा कि आपको केवल उस क्वेश्चन का नंबर नहीं मिलेगा जिसमें आपने काट कूट किया या फिर ओवर राइटिंग की। इसकी वजह से भी OMR शीट को पूरा रिजेक्ट नहीं किया जाता। ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान आपका यही हो सकता है कि जिस क्वेश्चन में आपने गलती की है उस क्वेश्चन का नंबर आपको ना मिले। तीसरी गलती जो छात्रों ने अपने OMR शीट में किया है वो ये है कि OMR शीट में आंसर देने के लिए जिस गोलक को गोल करना होता है, या तो किसी ने उसे गोलक को पूरा गोल नहीं किया या फिर किसी ने गोल किया तो गोलक से बाहर उनका पेन निकल गया। तो पूरा गोलक गोल ना करने की स्थिति में अगर मशीन उस आंसर को रीड ना कर पाए, पढ़ ना पाए, तो भी उस आंसर का नंबर नहीं मिलता। और अगर एक सर्किल यानी गोलक को भरने के क्रम में पेन आपका बाहर निकल जाता है और दूसरे सर्किल से, दूसरे गोलक से टच कर जाता है, तो उस स्थिति में भी उस क्वेश्चन का नंबर नहीं मिलता। याद रखिए कि इस गलती की वजह से भी पूरा OMR शीट कभी रिजेक्ट नहीं होता। और चौथी गलती जो छात्र अपने OMR शीट में करते हैं वो ये है कि OMR शीट में छात्रों को अपना साइन करना होता है, साथ ही वीक्षक यानी इन्विजिलेटर का भी साइन OMR शीट में होता है, और एक बॉक्स ऐसा होता है जहां पर सेंटर सुपरिटेंडेंट का यानी सेंटर का मुहर लगाना होता है। तो देखिए, वीक्षक का यानी कि टीचर का साइन जो आपके रूम में ड्यूटी करते हैं, अगर उनका साइन छूट जाए या फिर सेंटर का मुहर छूट जाए तो इससे आपके OMR शीट पर कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये आपकी गलती नहीं है। साथ ही अगर आपका साइन भी छूट जाता है या उसमें ओवर राइटिंग हो जाती है या उसमें गलती हो जाती है या फिर उसमें काट कूट हो जाता है, तो भी इससे पूरा OMR शीट कभी रिजेक्ट नहीं किया जाता, बल्कि उसको चेक करके आपको उसका नंबर दे दिया जाता है। तो अब आप समझ गए होंगे कि OMR शीट को चेक करने में किन किन गलतियों का OMR शीट पर असर पड़ता है और क्या असर पड़ता है। अगर आपने भी यह गलती अपने OMR शीट में की है तो कमेंट करके हमें बताएं। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।